नमस्कार, welcome to studyiq, मैं हूं prashant dhawan. नाउ भारत को अगर बिल्कुल गुलामी की मानसिकता से आज़ाद करवाना है ना, तो ऐसे स्टेप्स लगातार हमको चलने होंगे। देखिए, भारत आज़ाद तो 1947 में हो गया था, अंग्रेज चले गए थे, मगर गुलामी की मानसिकता मैं कहूँगा आज भी कई जगह आपको मिलेगी। मेंटली आज भी एक कॉलोनियल माइंडसेट आपको मिलेगा। उसे रिमूव करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप रिसेंटली चला गया है, port blair. अभी आपको दिखाऊंगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, भारत सरकार की यूनियन टेरिटरी, उसकी कैपिटल, उसकी कैपिटल का नाम रखा गया था एक ब्रिटिश नेवी ऑफिसर के नाम पर। कई दशकों से यह चलता रहा, किसी के माइंड में नहीं आया कि port blair, हम इसे port blair क्यों कहते हैं? क्या ये ब्लेयर वर्ड क्या हमारे कल्चर से है? क्या ये भारत की हिस्ट्री से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट फिगर थे? क्या इन्होंने यहाँ के नेटिव्स के लिए कोई बड़ा काम किया था? नहीं। फिर भी आप सोचो, एक जगह का नाम ही एक ऐसे आदमी के नाम पर जिसकी आज के समय एक्सटेंडेड फैमिली को पता भी नहीं होगा कि उनके परदादा ने कहां पर क्या काम किया था। फाइनली मैं कहूंगा एक बहुत अच्छा स्टेप लिया गया है, port blair का नाम अब बदल के श्री Vijay puram कर दिया गया है। नाउ सबसे पहले मैप में आपको दिखाना चाहता हूं port blair है कहां पर, उसके बाद जो इसकी इंपॉर्टेंस है और पीएम मोदी ने ओवरऑल जो मैं कहूंगा ट्रैजेक्टरी पकड़ ली है कि कॉलोनियल माइंडसेट से देश को निकालना है, ये हम जानेंगे और इससे इवेंचुअली देश को लॉन्ग टर्म में क्या बेनिफिट होगा ये भी हम समझेंगे। नाउ सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये यहाँ पे है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स और इसके साउथ में यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये है port blair. port blair राजधानी है इस पूरी यूनियन टेरिटरी की। इसका इतिहास देखिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। port blair का मेंशन आपको रामायण पीरियड के आसपास ही मिलता है। रामायण पीरियड में इस एरिया को हंदुमन कहा जाता था। इवेंचुअली धीरे धीरे इसका नाम बदलता गया, वेरियस मैप्स में अलग अलग टाइप के नाम दिए गए। मार्को पोलो जब थर्टीन सेंचुरी में आए यहाँ पर तो इन्होंने इस एरिया को डिस्क्राइब किया एज अंगामेनियन। और फिर सेवनटीन सेंचुरी में ब्रिटिश ल्यूटेनेंट आर्चिबाल्ड ब्लेयर जो उस वक्त लीड कर रहे थे Royal Indian Navy, actually East Indian Navy कहना चाहिए, इसे ये लीड कर रहे थे, इनके नाम पर इस पूरी जगह का नाम रख दिया गया port blair. और देखिए हिस्ट्री अपने आप पे जब हम पढ़े ना, इतनी डिप्रेसिंग है और इतना ज़रा गुस्सा आता है कि यहाँ पे हमारे साथ हो क्या रहा था। जो लोग भारत की आज़ादी के लिए लड़ रहे थे उनको सजा देने के लिए ब्रिटिशर्स ने एक अलग से मेनलैंड इंडिया से बहुत ज़रा दूर port blair के इलाके में ही एक जेल बनाई। इस जेल के बारे में आपने कई बार सुना होगा, काला पानी की जेल। यहाँ पर भारत के कई फेमस फ्रीडम फाइटर्स को रखा गया और टोटल 773 प्रिजनर्स यहाँ पर रखे गए। इनमें से 64 हॉस्पिटल्स में मारे गए क्योंकि कंडीशंस यहाँ पर बहुत खराब थी। और देखिए ब्रिटिशर्स का दिमाग मैं आपको बता दूं, इतना ईवल था, जी हाँ ईवल मुझको यहाँ पे वर्ड यूज करना पड़ेगा। जो फ्रीडम फाइटर्स को जेल किया गया था ना यहाँ पर, उनसे फोर्सफुली ब्रिटिशर्स जो वेजिटेशन है, जो मतलब जंगल है यहाँ पर, वो क्लियर करवाते थे। अब ऑब्वियस ही बात है, जब ये जबरदस्ती किया जाएगा तो जो नेटिव पॉपुलेशन थी वहां पर, इंडिजिनस लोग थे, वो गुस्सा हो जाते थे, वो लड़ते रहे फ्रीडम फाइटर्स से और लड़ाई होती थी। और आप जान के हैरान होंगे, एक लिटरल वॉर हो चुकी है ब्रिटिश एम्पायर और अंडमान आइलैंड्स के नेटिव के बीच में। अंडमान आइलैंड के नेटिव ने सिंपली ये कहा कि देखिए हमारा एरिया है, यहाँ पे हम अपने तरीके से रहते हैं, आप ज़बरदस्ती यहाँ पर जंगल डिस्ट्रॉय क्यों कर रहे हैं। ब्रिटिशर्स ने ब्रूटली जो नेटिव्स थे अंडमान के, इनको हरा दिया, कई नेटिव्स मारे गए। ये सब ओपनली हुआ, हिस्ट्री में प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड है। मगर तब भी हमने आज़ादी के बाद भी ना इस जगह को पोर्ट ब्लेयर ही बुलाना ठीक समझा, नहीं तो पहला काम हमको ये करना चाहिए था कि पोर्ट ब्लेयर जो नाम है ये हम रिमूव करते। और अगर हम महान लीडर सुभाष चंद्र बोस की हिस्ट्री देखें, जिन्होंने बड़ा रोल प्ले किया था भारत की आज़ादी में, इन्होंने 1943 में ही पोर्ट ब्लेयर को ही एक प्रोविजनल कैपिटल डिक्लेयर किया था आज़ाद हिंद का। तो बिल्कुल देखिए, पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलना बहुत इंपॉर्टेंट था और फाइनली लंबे समय के बाद ये कर दिया गया है। और भारत के गृह मंत्री अमित शाह जी ने इसके बारे में ये ट्वीट करी है, यहाँ पे आप देख पाओगे, inspired by the vision of PM Modi to free the nation from the colonial imprints, today we have decided to rename Port Blair as Shri Vijaypuram. Now इन्होंने आगे ये कहा है कि andaman nicobar आइलैंड्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है भारत की आज़ादी में। Andaman and Nicobar Islands have an unparalleled place in our freedom struggle and history. The island territory that once served as the naval base of the Chola Empire is today poised to be the critical base for our strategic and development aspirations. देखिए बिल्कुल अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की आप अगर लोकेशन देखोगे तो काफ़ी बार इसको कहा जाता है कि इंडिया का नेचुरल एयरक्राफ्ट कैरियर है। अगर ये इंडिया के पास ये पूरे टापू ना होते ना, तो इंडिया देखिए बे ऑफ बंगाल में इतनी ज़्यादा अपनी जो डोमिनेंस है ये नहीं बढ़ा पाता। और यहाँ पे आप देख पाओगे आगे लिखा है, it is also the place that hosted the first unfurling of our Tiranga by Netaji Subhash Chandra Bose ji and also the cellular jail in which Veer Savarkar ji and other freedom fighters struggled for our for an independent nation. तो जैसे मैंने आपको बताया, इंडिपेंडेंट इंडिया की हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम पोर्ट ब्लेयर का नाम एक ऐसा नाम रखें जो इंडियन कल्चर, इंडियन हिस्ट्री से काफ़ी हद तक जुड़ा हुआ है। नाउ यहाँ पे मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा कि पीएम मोदी के हिसाब से, इनकी गवर्नमेंट के हिसाब से ये सब करना इंपॉर्टेंट क्यों है। ये जो छोटी सी क्लिप है मोदी जी की, ये मैं चाहता हूँ आप देखें।
साथियों, आजादी के अमृत महोत्सव में देश ने गुलामी की मानसिकता से मुक्ति का संकल्प लिया है।
नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति गुलामी की मानसिकता से देश को बाहर निकालकर टैलेंट को, इनोवेशन को निखारने का प्रयास है। अब देखिए, देश में क्या स्थिति बनाकर रख दी गई थी। अंग्रेजी भाषा के ज्ञान को इंटेलिजेंस का पैमाना मान लिया गया था, जबकि भाषा तो सिर्फ संवाद का, कम्युनिकेशन का एक माध्यम पर है।
देखिए, इसे कहते हैं कॉलोनियल माइंडसेट में जकड़ा होना, कॉलोनियल चेन में फंसा होना। इसका मतलब ये नहीं है कि आप इंग्लिश यूज़ ना करें। यहाँ पे अमित शाह जी ने ट्वीट करी है, ये भी इंग्लिश में है, बट ये बस एक मोड है कम्युनिकेशन का। ये ट्वीट हिंदी में हो, किसी और भाषा में हो, तो उसकी इंफॉर्मेशन की जो इंपॉर्टेंस है कम नहीं हो जाती। This is a very important thing. और इंडिया देखो एक इनोवेशन सेंटर नहीं बन पाएगा जब तक लोगों को खुद पे विश्वास नहीं होगा। आपने देखा होगा स्पोर्ट्स में भी जिन टीम्स की एक हिस्ट्री रही है लगातार जीतने की, उनके पास एक इतिहास रहा है, एक उनके मन में प्राइड है कि हम इस टीम से बिलोंग करते हैं जो हमेशा जीतती आई है, वो आगे भी जीतते रहते हैं। सिमिलरली आज के समय इंडिया का कोई इतिहास पड़ेगा पिछले हजार सालों का, देख के कुछ हद तक बुरा लगता है कि इतने लंबे समय तक हम गुलाम रहे। पहले इन्वेडर्स आए बाहर के बहुत सारे, एक के बाद एक करके प्लंडर किया देश को, फिर हम ब्रिटिशर्स की एक कॉलोनी बन गए, हमारे ही देश में बोर्ड लगा दिया गया dogs and Indians are not allowed, कई इंडियंस को भूखा मार दिया गया। तो कहीं ना कहीं देखिए क्वेश्चन आता है कि क्या हम में ही कुछ गलती है क्या, क्या हम बहुत ही आसानी से बढ़ जाते हैं, हमको यूनिफाई होकर एक इकट्ठा खड़े होकर प्रोग्रेस करना नहीं आता क्या? तो बहुत सारे जो ये डाउट्स है ना, यही है कॉलोनियल माइंडसेट में जकड़े होना, खुद पर विश्वास ना करना। तो एटलीस्ट जब हम हमारी इंपॉर्टेंट लोकेशंस के नाम तो चेंज करके खुद के इतिहास से जुड़े हुए जो नाम हैं उनके हिसाब से रखते हैं, इससे फ्यूचर जनरेशन को एटलीस्ट एक मैसेज आता है कि जो बीत गया सो बीत गया, वो अतीत था, वो आज के समय जो प्रेजेंट है उस पर हावी नहीं है। आज के समय you are free. India perhaps अपने बेस्ट सेंचुरी की तरफ बढ़ रहा है और आप और मैं दोनों जानते हैं आज के समय किसी भी एम्पायर की जरूरत नहीं है, ना ताकत है कि वापस इंडिया को गुलाम बना पाए। तो देखिए जो ये नाम चेंज किया गया है port blair का, ये लंबे समय से ड्यू था, फाइनली ये हो चुका है and I am sure in the future ऐसे और भी इनिशिएटिव्स लिए जाएंगे। ना फाइनली आपसे यहाँ पे एक सवाल पूछूंगा, क्वेश्चन ये है कि हाल ही में देखिए इंडिया ने एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करी है अल नाजा के नाम से, किस देश के साथ? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस यूएई, कतर, ईरान या फिर ओमान। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq को 10 साल हो चुके हैं। जी हाँ, 10 साल बेमिसाल, और इसको सेलिब्रेट करने के लिए studyiq की मेगा 69% परसेंट discount sale हो चुकी है एक्टिव। नाउ ये सेल अब तक की मैं कहूंगा सबसे स्पेशल सेल है, क्योंकि यहाँ पे आपको पहली बात तो मिल रही है DOUBLE VALIDITY, मतलब कि अगर आपका कोर्स एक साल का है दो साल का हो जाएगा, और साथ ही साथ एक मेगा discount जो आज से पहले studyiq में देखा नहीं गया था। Literally we are celebrating with all of you. पांच दिन तक ये सेल चलेगी, ग्यारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक। तो आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आपको करना क्या है, सिंपली जाइए वीडियो के कमेंट सेक्शन में और यहाँ पे आपको ये लिंक दिख जाएगा UPSC GS Foundation 2025 प्रतिज्ञा बैच का, और इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का लाइव upsc कोर्स, जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि लाइव क्लास आपने मिस कर दी तो आपका lecture मिस हो गया, प्री रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपके लिए ऑब्वियसली अवेलेबल होगी यहाँ पर। और यूजुअली इस कोर्स में आपको मिलते थे अट्ठारह महीने कि अट्ठारह महीने की आपको यहाँ पर मिलेगी VALIDITY। इस सेल के अंडर यहाँ पे आप देखोगे अट्ठारह प्लस अट्ठारह टोटल छत्तीस महीने की VALIDITY यहाँ पे आप करोगे एंजॉय। और साथ ही साथ प्राइसेस ये ऑलरेडी काफ़ी कम है, बट ये भी पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस और भी बहुत ज़रा गिर जाएंगे। बेसिकली आप हर महीने के छः सौ रुपये पे कर रहे होंगे बस, और आप घर बैठ के upsc एग्जाम की कर सकते हैं preparation. So use the code PD10 and save money. याद रखिएगा ये सेल कुछ ही दिन के लिए है। Make the best of it, use the code PD10 and start your UPSC journey. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.